friends, आज की इस वीडियो में, मुई बात करने वाले हैं semi-conductors के बारे में, यानि की उसके introduction के बारे में लेकि इस से पहले हम लोग बात करचुके, conductors और insulator के उपर हमें पता है, conductors जो होते हैं, उनके इंदर, कई सारे free electrons होते हैं जो कि इदर उदर motion करते रहते हैं और उसकी वज़े से ही जो हमारा current है यानि इलेक्रिक current है वो pass होता है जब कि जो हमारे insulators होते हैं उसके अंदर जो electrons होते हैं वो tightly bounded होते हैं बंदेवे होते हैं इसलिए electric current pass नहीं हो पाता है अब जब हम लोग इस conductor को जिसके अंदर बहुत सारे free electrons हैं जो कि randomly दर उदर motion कर रहे हैं जब किसी electric field के अंदर रखते हैं या फिर कोई external electric field इसके अंदर established करते हैं तो क्या होता है कि इसके अंदर के free electronic force experience करते हैं और एक particular direction के अंदर motion शुरू कर देते हैं इसके वज़े से इसके अंदर drift motion शुरू होता है ठीक है drift velocity जिसको हम लोग कहते हैं और current जो है वो बहने लगता है ठीक है और इस property को हम लोग conductivity कहते हैं अब जितने ज्यादा अच्छी तरीके से electron बहेंगे conductivity उतनी ही ज्यादा है ठीक है और एक relation भी निकल के आता है जे vector is equal to म है यह आपका conductivity multiply by electric field यह जो हमारा relation है यह हमें बताता है कि जितनी अच्छी conductivity है मतलब जितने अच्छी current density है जितना ज्यादा current बह सकता है उतना ही अच्छा वो material है as a conductor ठीक है मतलब उतना ही अच्छा conductor हुगा गोड कंड़क्टर तो यह तो बात हो यह तो यह conductors की वहीं जो ह मतलब resistivity बहुत ज्यादा है मतलब उसके current को रोकने के लिए जो property की जरुद पढ़ रहे resistivity बहुत ज्यादा है अब देखिए यह तो चीज ठीक थी जब तक conductor थे insulator थे लेकिन जब आप लोग बात करोगे modern electronics की circuit की तो हमें ऐसे devices चाहिए ऐसे material चाहिए जिसके अंदर हम collector और insulator दोनों में ही possible नहीं है तो इसका मतलब एक ऐसा material जिसके अंदर electrons यानि की charge carriers को control किया जा सके और उसकी direction को भी control किया जा सके उसे हम लोग semi conductors कहते है तो अगर history की बात करें तो early 1900 के अंदर यानि की 1910, 20, 30, 40 के अंदर जब लोगों के पास semi conductor का ग्यान नहीं था knowledge नही devices create करते हैं जिसके अंदर हम लोग electron के flow को control कर सके साथ ही उसकी direction भी देख सके उसे भी control कर सके तो उन्होंने ऐसे कुछ devices बनाए ठीक है उन devices को हम लोग कहते हैं wells अलाकि wells जो है वो कुछ इस तरीक से दिखते हैं यह मैंने क्यों कहा है मैं आपको बताता हूं देखिए उन्होंने एक device create किया vacuum diode नाम का जो कि कुछ इस तरीक से दिखता है ठीक है यह vacuum diode का सब नाम से पता चलता है कि इसके अंदर सब कुछ vacuum है मतलब इसके अंदर कोई air न electron भार निकलते हैं जो कि इस anode तक जाते हैं और इन electrons की वैसे जो energy जो electricity create होती है जो कि controlled होती है उसका use हम लोग devices के अंदर करते हैं जो भी electronics devices उस समय जो बने थे ठीक है लेकिन अब ऐसा होगा कैसे मतलब इस cathode में से आप electron निकालोगे कैसे ठीक है तो उसके लिए क्या किया जाता था कि इसी cathode के पीछे एक heater लगाया जाता था जो कि आपको coil जैसा नजरा रहा है न ये एक heater है और इसको supply दी जाते थी जिसकी वैसे ये गर्म हो और ये cathode को गर्म करें ठीक है अब heat मिलेगी cathode को जब heat मिलती है तो इसकी electron जो है बाहर निकलने लगे क्यों क्योंकि जरूर से ज़्यादा जब heat मिलेगी जरूर से ज़्यादा energy मिलेगी तो जो electron होते हैं वो बाहर निकलते है आइनाज धो होके तो ये बाहर निकलेंगे और जाएंगे anode की तरफ अब इसके अंदर जो vacuum रखा गया है मतलब इसको बिलकुल खाली रखा गया है बिलकुल vacuum बिन निकलेगा मतलब जो energy जो electricity controlled हमें चाहिए वो हमें मिलेगी लेकिन ये जो vacuum diode बने था मतलब बना था ये जो device इसकी बहुत सारी problems थी सबसे पहली problem तो ये थी कि इसके अंदर हमें space रखना है तो ये बहुत ज़्यादा जगे गेरेगा मतलब ये बहुत ज़्यादा bulky था मतलब बहुत ज़्यादा मतलब आप समझे जी भारी चीज़ को कहते हैं दूसरी चीज ये थी कि इसके अंदर high power देनी पड़ती थी ये high power consuming था ये 100 वोल्ट से नीचे काम नहीं करता था ठीक है मतलब अगर आप लोग voltage दो गे तो उसको 100 वोल्ट का voltage देना पड़ेगा उससे पहल पर एक ही direction है तो इसका मतलब इसके अंदर दूसरी direction में आप एक ही वक्त पे जो है electrons नहीं बेच सकते तो current जो है वो सरफ एक ही direction में चलेगा और चौती जो इसकी disadvantages थी वो यह थी कि यह limited life के थे मतलब अगर आप इसकी real photo देखोगे तो यह आपको कांच में नजर आएगा तो यह जो है वो तूट भी सकता है तो इसकी life जो थी वो बहुत limited थी तो मैंने इसको valve इसलिए कहा था क्योंकि हमें पता है कि valve के अंदर क्या होता है एक ही direction के electronic device के अंदर और फिर इसी principle को लेकर के सिर्फ यह diode नहीं इन्होंने ट्रायोड भी बनाए ट्रायोड भी बनाए और पेंटनोड भी बनाए जिसके अंदर तीन चार पांच electrodes भी थे ठीक है उसकी help से और भी devices को चलाया गया लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि इसकी बहुत से disadvantages थी त जाता चल नहीं पाते थे लोगों काफी नुकसान होता था काफी रेरली यूज करते थे बहुत सारे लोगों के पास नहीं होता था अब उसी वक्त कुछ ऐसे solids भी नजर में आये जो की यह बहुत सी चीजे offer कर रहे थे जैसे कि उनके अंदर possibility थी कि आप इनके अंदर number of electrons को control कर सकते हूं साथ ही इसकी direction को भी control कर सकते हूं मतलब एक ऐसा material अगर मैं यहां से current दे रहा हूँ तो pass होगा और अगर मैं यहां से current देना चाहूँ तो यहां से भी pass होगा दोनों तरफ से जैसा कि हमें पता है कि conductors के अंदर क्या होता है आप अगर एक तरफ से current दोगे तो एक तरफ से ही pass होगा दूसरी तरफ से pass नहीं होगा ठीक है वहीं insulator के अंदर तो होता ही लिए लेकिन इसका advantage यह था कि इसके अंदर आप यहां से भी कर सकते हो और यहां से भी कर सकते हो दूनों तरफ से pass कर सकते हो साथ ही यह बहुत छोटे थे अब अब अबसी बात है material है तो इसके अंदर vacuum का भी use करने की ज़रूत नहीं थी भारी भी नहीं थे और इनकी life भी ज़्यादा थी मतलब इस ज़्यादा समय तक चल सकते थे तो अब यह observation हुई कि इसके अंदर जो electrons है ने की charge carriers है वो controlled है मतलब इसकी direction भी controlled है और यह कितने जाएंगे वो भी controlled है number of electrons तो इसका मतलब इसकी जो conductivity है वो conductor से तो कम है और insulator से ज्यादा है ठीक है और इसकी जो resistivity है वो conductor से ज्यादा है लेकिन insulator से कम है तो इसका मतलब यह जो है बीच में कहीं लाय करता है ठीक है तो लोगों ने इसको बीच में जगए दी मतलब conductor और insulator के बीच में semi conductor को रख दिया और यह बना एक base काफी सारे electronic circuit को बनाने का तो इसका मतलब अब अगर आप लोग इसकी resistivity देखो गए यानि कि conductors के आप देख सकते है सबसे कम है उसके बाद semi conductors की है ठीक है उसके बाद सबसे ज्यादा जो है वो आपके insulators की है वहीं जो conductivity है वो आपके conductors की सबसे ज्यादा है उससे कम semiconductor और सबसे कम insulators ठीक है यह चार्ट से आपको पता चल सकता है तो यह जो values है resistivity और conductivity यह इनको define करती है मतलब differentiate करती है तो अब सवाल यह उठता है कि यह semiconductor है तो कौन-कौन से हैं कितने type के होते हैं इसकिस base पर हम लोगों ने इसको define किया हुआ है तो देखिए यह तो कई सारे इसके base है लेकिन mainly तीन तरीके से है जैसे कि जो elemental होते हैं मतलब जो की सीधे-सीधे पाई आते हैं जो element जो semiconductor वो है silicon और germanium उसके अलबा जो compound होता है compound क्या होता है दो element से मिल करके बना हूआ ठीक है तो उसके अंदर भी inorganic, organic और polymers ठीक है जैसे कि inorganic के अंदर होते हैं कुछ ये वाले और जो हमारे polymer होते हैं वो होते हैं कुछ ये वाले हलाकि मैंने आप को बहुत कम example दी हैं बाकि कुछ ऐसे semiconductor compound होते हैं जो की, जो device हम बनाना चाहते हैं, उसके हिसाब से भी design किये जाते हैं, ठीक है, यही तो खास जाते हैं, सेमिकंडॉक्टर की, यही तो खुद बनाए भी जा सकते हैं, और modern electronics में का सबसे ज़्यादा reuse है, अब देखी जो तीसरा तरीका है, वो सबसे main है, जिसकी study हमें इसके अ conductor है, और कौनसा insulator है, ठीक है, और उसी पर हमें इस पूरे chapter में study करनी है, energy band को ले करके, ठीक है, तो उसके बारे में, अब हम लोग अगली वीडियो में पढ़ेंगे, और साथ ही साथ हम लोग बनाएंगे, energy band gap diagram, या फिर energy level diagram, ठीक है, so I hope आपको यह introduction समझ माया होगा, और आप लोगों को समझ माया होगी, semiconductor की importance, और साथ ही कुछ properties भी, ठीक है, इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई question रहता है, कोई query रहती है, या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो please आप हमें comment section के ज़री बताइए, so friends, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, see you in the next one. झाल